इस वक्त हम मौजूद हैं Yamuna Sports Complex के भीतर और यहाँ पर हम आपको ऐसा isolation center दिखाने जा रहे हैं जहाँ खास तौर से छोटे बच्चों के इलाज का इंतजाम किया गया है। सामने आप तस्वीर देखिए, ऐसा लगेगा आपको कि आप किसी क्लासरूम में आ गए हैं, लेकिन ये क्लासरूम नहीं है, ये isolation center है।
अगर बच्चों को जो बीमार हैं, जिनको यहाँ पर आइसोलेशन में रहना पड़े, तो उनका जो मानसिक एक, एक जो हमने नोटिस किया है कि बच्चे बहुत जल्दी हताश हो जाते हैं। वो ज़्यादा बीमार नहीं भी हैं तब भी उनको एक जगह पर रखना अपने आप में एक बहुत बड़ा चैलेंज है। तो बच्चे यहाँ पर जो गंभीर रूप से बीमार नहीं है, जिनको आइसोलेशन करने की ज़रूरत है ताकि वो दूसरे लोगों को संक्रमित ना करें, उनको एक ऐसा एनवायरनमेंट दिया जा सके कि उनको ये लगे कि वो एक प्लेग्राउंड में ही है।
सेंटर के भीतर अब तक सिंगल बेड दिखा होगा, लेकिन यहाँ पर दो बेड हमें एक साथ नजर आ रहे हैं। इसका मकसद क्या है ये बताने के लिए यहाँ पर जो तमाम व्यवस्था की है डॉक्टर्स फॉर यू ने, उसके चेयरमैन डॉक्टर रजत जैन हमारे साथ हैं। ये बताइए डॉक्टर साहब कि क्या मकसद है और किस तरह की तैयारियां यहाँ पर?
देखिए, एक चीज़ जो हमने नोटिस की अपने एक्सपीरियंस के साथ कि अगर किसी बच्चे को एडमिट करने की ज़रूरत पड़ती है या किसी ऐसी मदर को एडमिट करने की ज़रूरत पड़ती है जिसके साथ एक छोटा बच्चा है जो घर पे नहीं रह सकता, तो एक सिंगल बेड पर उसको रखना थोड़ा सा प्रॉब्लमेटिक हो जाता है। और क्योंकि ये डॉर्मेटरी काइंड ऑफ फैसिलिटीज़ हैं, इंडिपेंडेंट Beds नहीं है, तो हमने ये डबल बेड की फैसिलिटी बनाई है ताकि अगर दो, मतलब मदर और बच्चे को भी यहाँ पर एक साथ एडमिट करना पड़े तो उसके पास कम से कम एक इतनी जगह हो कि वो कंफर्टेबली यहाँ पर बैठ सके, रात को सोना की ज़रूरत पड़े तो सो भी सके।
यहाँ ये जो आप देख पा रहे हैं पाइप कनेक्शन, ये ऑक्सीजन का कनेक्शन है। 24 घंटे डॉक्टर रजत यहाँ पर ऑक्सीजन की सुविधा होगी और बाहर हमने देखा कि आपने ऑक्सीजन प्लांट भी तैयार कर लिया है, उसकी क्या क्षमता है?
जी, चार ऑक्सीजन प्लांट हैं यहाँ पर, 500 लीटर ईच कैपेसिटी के, तो यानी कि लगभग 2000 लीटर पर मिनट ऑक्सीजन है जो ये पाइप के थ्रू यहाँ पर आ रही है। तो अगर आप ये मान के चलिए कि हर मरीज को 5 लीटर पर मिनट की ऑक्सीजन कॉन्टिन्यूसली भी चाहिए तो 400 बेड तो हमारे ऑक्सीजन प्लांट के थ्रू ही यहाँ पर ऑक्सीजन आ जाएगा।
तस्वीरों में दिखाते हैं यहाँ पर ऑक्सीजन कंसंट्रेटर भी रखे हुए हैं, ऑक्सीजन सिलेंडर भी मौजूद है, जैसा कि हर isolation center में देखा जाता है, और साथ ही साथ 24 घंटे पाइपलाइन के जरिए ऑक्सीजन की सप्लाई।
800 Beds तक तो यहाँ पर बहुत आसानी से बनाए जा सकते हैं और डिपेंडिंग ऑन जैसे जैसे इंस्ट्रक्शंस आती रहेंगी, और इंस्ट्रक्शन से ज़्यादा और इम्पोर्टेंट एस्पेक्ट है कि जिस हिसाब से केसेस को आइसोलेट करने की या ट्रीट करने की ज़रूरत पड़ी तो उसके हिसाब से मुझे लगता है हम 800 बेड तक तो यहाँ पर चले ही जाएंगे।
तमाम तैयारियों को अंजाम दिया जा रहा है युद्ध स्तर पर, क्योंकि जिस तरह से देश की राजधानी में कोरोना के मरीज बढ़ रहे हैं, अगर आने वाले दिनों में isolation center की जरूरत पड़ती है तो अभी ही पुख्ता तैयारियां कर ली गई हैं। कैमरामैन अजय ठाकुर के साथ पंकज जैन, दिल्ली, आज तक।